तो अब हम पढ़ेंगे lecture number three of chapter number two class tenth. तो पिछले लेक्चर में हमने पेंटिंग्स तक पढ़ा था, तो अब हमें पढ़ना है fine art of India. Singing, playing, dancing and performing role of different character is a unique feature of Indian culture. यानी कि जो इंडिया का कल्चर है उसका एक बहुत ही अद्भुत सा फीचर है जिसमें गाया जाता है, बजाया जाता है, डांस किया जाता है और अलग-अलग कैरेक्टर की मिमिक्री की जाती है। Entertainment with the moral education has been imparted since the ancient time through dramas based on the greatest script, scripture like Ramayana and Mahabharata. यानी कि रामायण और महाभारत में से कोई कोई सीन्स को लेके उस पर ड्रामा दिखाए जाते हैं ताकि पब्लिक में एजुकेशन भी बढ़े और पब्लिक एंटरटेन भी होए। अब हम बात करना है, हम अब हमको बात करनी है म्यूज़िक के बारे में। तो Indian music is unique in the world from the point of view of tune, rhythm and harmony. तो इंडिया का जो म्यूज़िक है वो बहुत ही यूनिक है, बहुत ही अद्भुत है। उसकी ट्यून अलग है, उसकी रिदम अलग है, उसकी हारमोनी अलग है दूसरे बहुत अलग अलग कंट्रीज से। अब जो एक मार्क में सवाल आ सकता है वो ये है कि जो चार वेद होते हैं उसमें से कौन सा वाला वेद म्यूज़िक से एसोसिएटेड है, म्यूज़िक से जुड़ा हुआ है। तो इसका आंसर है सामवेद। सामवेद जो है वो म्यूज़िक से जुड़ा हुआ है। Richas of the Samaveda are sung with the tunes and rhythm of music. यानी कि सामवेद में जो रिचाज है जिसको आर्यंस लोग रिसाइट किया करते थे वो गाई जाती है रिदम के साथ। Music involves both singing and playing. यानी कि म्यूज़िक के अंदर गाना गाया भी जाता है और किसी म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट को बजाया भी जाता है। सारे गामा पा धा नी are seven vowels of music. Music के सात वॉवेल माने जाते हैं जो सा रे गामा पा धा नी। म्यूज़िक को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक है क्लासिकल म्यूज़िक और दूसरा है फोक म्यूज़िक। अब जो मेन क्वेश्चन है कि हमारे पास कितने राग हैं, तो हमारे पास टोटल पाँच राग हैं। वो कौन-कौन से हैं? तो श्री, दीपक, हिंडोल, मेघ और Bhairavi. It is believed that all this ragas naturally come out of the Panchmukh of the Lord Shiva. यानी कि माना जाता है कि ये जो पांच राग है वो लॉर्ड शिवा के पांच मुंह से बाहर आए थे। In ancient India many text were written on the music. अब बहुत सारी किताबें म्यूज़िक के ऊपर लिखी गई है, उसमें से हमको टोटल तीन मेन पढ़नी है। सबसे पहली है संगीत मकरंद। तो संगीत मकरंद को लिखने वाले जो स्कॉलर थे उनका नाम था नारद। उन्होंने कब लिखा? तो उन्होंने लिखा था 900 बीसी के अंदर। अब इसके अंदर 19 वीणास थी और 101 रिदम था। क्या क्या बोला संगीत मकरंद के बारे में? इसको नारद ने लिखा था, 900 बीसी में लिखा था, 19 वीणास और 101 रिदम थे।
अब नंबर टू पे जो किताब लिखी गई थी वो है संगीत रत्नाकर, जो हमको लर्न करनी है, जो दो मार्क में आ भी सकती है। संगीत रत्नाकर जो है ये लिखा था पंडित सारंग देव ने। अब जो पंडित सारंग देव थे वो दौलताबाद देवगिरी में रहते थे, तो वो साउथ और नॉर्थ दोनों ही म्यूज़िक को बहुत ही बढ़िया तरीके से जानते थे। और पॉइंट नंबर थ्री जो आता है, पंडित विष्णु नारायण भातखंडे, ये संगीत रत्नाकर को सबसे बढ़िया बुक बताते हैं जो म्यूज़िक पे लिखी गई है। और लास्ट पॉइंट जो आता है, संगीत रत्नाकर जो है वो बहुत ही यूनिक बुक है अगर किसी को म्यूज़िक के बारे में पढ़ना हो तो। तो चार पॉइंट हमने रत्नाकर के बारे में बोले कि इसको पंडित सारंगदेव ने लिखा था, जो कि दौलताबाद में रहते थे। तो दौलताबाद में रहने की वजह से वो जो है फैमिलियर हो गए थे नॉर्थ और साउथ इंडिया के म्यूज़िक से। फिर पंडित विष्णु नारायण भातखंडे ने इसको सबसे बढ़िया बुक बताई थी म्यूज़िक के रिलेटेड, और ये बहुत ही यूनिक है बुक म्यूज़िक के लिए। अब जो आखिरी किताब है वो है Sangeet Parijat. Sangeet Parijat is very important book on the music, बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। इंपॉर्टेंट जो चीज़ आती है कि इसको लिखा किसने था, बस हमको ऑथर के मेन नाम याद रखना है, एक मार्क में वो भी पूछ सकते हैं। तो संगीत पारिजात को लिखा था पंडित अहोबले ने। कब लिखा? 1665 पे, जो कि बेस्ड है नॉर्थ साइड के म्यूज़िक पे। He had noted one important characteristic feature of all the ragas, saying that the ragas have their own individual identity and the characteristic. जो ऊपर हमने राग पढ़े थे, जो पांच राग थे, तो वो हर एक राग का अपनी अपनी इंडिविजुअल आइडेंटिटी, मतलब हर एक राग, राग जो है वो अलग-अलग है। He had described 29 types of tunes. उन्होंने बताया कि इसके अंदर अलग-अलग तरह के ट्यून्स हैं, 29 टाइप्स ऑफ ट्यून्स हैं। During the time of Alauddin Khilji, talented Amir Khusro was very famous. अब जो एक मार्क में हमसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब अलाउद्दीन खिलजी राजा थे तब आमिर खुसरो बहुत ज़्यादा ही फेमस थे। क्यों फेमस थे? क्योंकि उनको म्यूज़िक आता था, उसके अलावा वो पोइट्री बोलना भी जानते थे, और इसलिए उनको तूती ए हिंद कहा जाता था, यानी कि पैरट ऑफ इंडिया। तो तूती ए हिंद किसको कहा जाता है? तो आमिर खुसरो को कहा जाता है। ये एक मार्क में सवाल आता है। Bhakti movement started in India in fifteenth and sixteen century. जो भक्ति मूवमेंट है वो इंडिया में फिफ्टींथ और सिक्सटीन सेंचुरी में चालू हुआ। जैसे अभी हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जी रहे हैं, तो भक्ति मूवमेंट की शुरुआत फिफ्टीन सेंचुरी से ही हो गई थी। भक्ति संगीत of Chaitanya Mahaprabhu, Kabir, Tulsidas, Mirabai, Narsi Mehta were very famous. यानी कि ये सारे लोगों के भक्ति गीत जो थे वो बहुत ज़्यादा ही फेमस थे। The disciples of Swami Haridas, Birju Bawra, Tansen duet girl Tanariri are considered as the rare jewels of music of fifteen century. यानी कि फिफ्टीन सेंचुरी, पंद्रहवीं सदी में ये सारे ही लोग जो थे ये हीरे माने जाते थे म्यूज़िक की फील्ड में।
अब हमें बात करनी है डांस की, तो ये एक क्वेश्चन है जो हमें दो मार्क में फिर से पूछ सकते हैं, तो इसको भी हम पॉइंट वाइज याद करेंगे। इसमें सबसे पहला पॉइंट ये आता है, the word nritya has been derived from the original Sanskrit word nritya. जो नृत्य वर्ड है, नृत्य यानी कि जो डांस है, वो डिराइव हुआ एक संस्कृत वर्ड में से जो कि था नृत्य। ये था point number one. Point number two है, डांस एक ऐसा माध्यम है, डांस एक ऐसा मीडियम है जिससे ब्यूटी को रियलाइज़ किया जाता है ताल और लय के साथ। डांस एक ऐसा मीडियम है जिसको ब्यूटी को ब्यूटी को रियलाइज़ किया जाता है ताल और लय के साथ। अब डांस की शुरुआत किसने की? तो डांस की शुरुआत की थी शिवाजी ने, और उनको डांस की फील्ड में लॉर्ड भी कहा जाता है, यानी कि भगवान भी कहा जाता है। और शिवा का एक और नाम भी है जो कि है Nataraj. He was the first to bring down music. अब ऐसा माना जाता था कि हेवन से यानी कि जन्नत से पहली बार म्यूज़िक को धरती पे शिवा ही लाए थे। इंडिया हैज़ वाइड वैरायटी। अब इंडिया के पास अलग अलग तरह के ट्रेडिशनल डांसेस हैं, जैसे कि भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, कथक, कथकली, ओडिसी एंड मणिपुरी। तो यहाँ पे क्वेश्चन खत्म होता है। अब हमको जो एक मार्क में पूछ सकते हैं कि गॉड ऑफ डांस या तो लॉर्ड ऑफ डांस कौन है, तो वो है नटराज। अब हमें पढ़ना है एक एक करके सारे डांस की बात करते हैं। सबसे पहला जो डांस है वो है भरतनाट्यम। भरतनाट्यम जो है उसकी शुरुआत, उसका जो ओरिजिन हुआ था वो हुआ था तांजोर के अंदर, जो कि एक डिस्ट्रिक्ट है तमिलनाडु का। क्या बोला? भरतनाट्यम की शुरुआत हुआ था तांजोर के अंदर, जो कि एक डिस्ट्रिक्ट है तमिलनाडु के अंदर। अब इसके ऊपर दो किताबें भी लिखी गई थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑथर का नाम याद रखना है, बुक का भी नाम याद रखना है। तो किताब का नाम था नाट्यशास्त्र, जिसको लिखा था भरत मुनि ने, और दूसरी बुक का नाम है अभिनव दर्पण, जो कि लिखा था नंदिकेश्वर ने। तो हमको पूछेंगे कि अभिनव दर्पण बुक कौन से डांस से रिलेटेड है, तो भरतनाट्यम से। अपार्ट फ्रॉम, अब मतलब कौन कौन से एक्टर एक्ट्रेस इसको सपोर्ट करते थे, तो वैजयंती माला और हेमा मालिनी, ये जो एक्ट्रेस थी ये भरतनाट्यम डांस को सपोर्ट करती है। बहुत इंपॉर्टेंट कि दोनों कौन से डांस को सपोर्ट करती है, भरतनाट्यम डांस को। उसके अलावा गोपी कृष्णा और मृणालिनी साराभाई भी भरतनाट्यम से जुड़े हुए थे। ये था हमारा पहला डांस जिसका नाम था भरतनाट्यम। अब आता है हमारे पास सेकेंड डांस जिसका नाम है कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी डांस जो है उसको क्रिएट कब किया था? फिफ्टीन सेंचुरी में। बहुत इंपॉर्टेंट, एक मार्क का question. It is mostly based, अब ये जो है किस पे बेस्ड है, तो इसमें वुमन की ब्यूटी को दर्शाया जाता है different poses and gesture. Gesture जो है यानी कि इशारे, ये जो डांस है इसमें अलग अलग पोजेस किए जाते हैं, यानी कि फेशियल एक्सप्रेशन से अलग अलग पोजेस किए जाते हैं। कुचिपुड़ी कहाँ पे फेमस है, तो वो आंध्र प्रदेश में फेमस है। और कौन कौन से ऐसे लोग हैं जिन्होंने अभी भी कुचिपुड़ी डांस को इंडिया के कल्चर में बचा के रखा है, तो ऐसे लोग हैं गुरु प्रहलाद शर्मा, राजा रेड्डी, शोभा नायडू, ये लोग अभी भी कुचिपुड़ी को जिंदा रखे हुए हैं।
अब हमें जो लर्न करना है वो है डांस नंबर जो थ्री है, जो कि है कथकली। कथकली भी दो मार्क का क्वेश्चन हमको पूछा जा सकता है इस साल, तो इसको भी पॉइंट वाइज याद करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, कथकली जो डांस है वो कहाँ पे फेमस है? केरला में, सबसे पहला पॉइंट। पॉइंट नंबर टू, ये जो वर्ड है कथकली, ये डिराइव किया गया था, मतलब वर्ड कहाँ से मिला था, तो ये मिला था रामायण और महाभारत से और संस्कृत और मलयालम के ड्रामा से। क्या बोला, ये जो वर्ड कथकली है ये मिला था हमको रामायण और महाभारत से और संस्कृत और मलयालम के ड्रामा से। अब इसके अंदर जो भी ये कथकली का डांस करता है, जो कैरेक्टर डांस करेगा, वो बहुत ही ब्यूटीफुल सा और जिस पे प्लेट्स होती है ऐसा अटायर, अटायर का मतलब कॉस्ट्यूम पहने, पहनता है और उसके फेशियल एक्सप्रेशन, वो फेस पे एक्सप्रेशन करेगा और उसकी मदद से हमको रिकॉग्नाइज करना है, यानी कि पहचानना है कैरेक्टर को। अब जो क्राउन जो सर पे पहना जाता है वो बहुत ही आर्टिस्टिक है, यानी कि इस पे बहुत ही कलाई करी होती है, आर्ट किया होता है। ये पॉइंट नंबर फोर। अब पॉइंट नंबर फाइव जो है, the character perform his और her dance with the facial expression and poses of hand, यानी कि इसके अंदर एक कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस किया जाता है जिसका नाम है त्रिलोक, और वो कर्टेन के सामने आते हैं तब उनके हाथ में अर्धन लैंप होता है, यानी कि दिया होता है। अब कौन-कौन से ऐसे लोग हैं जिन्होंने कथकली को अभी भी प्रिजर्व करके रखा है, तो एक इंसान है जिनका नाम है श्री वलाठोड़, इन्होंने ढूंढा था कलामंडलम कथकली को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक मार्क का क्वेश्चन। किसने ढूंढा था कलामंडलम कथकली को? तो श्री वलाठोड़ ने ढूंढा था कलामंडलम कथकली को। उसके अलावा कृष्णा प्रसाद, शिवरमन, ये लोग बहुत ही फेमस है कथकली डांस के अंदर। अब जो तीस, सॉरी चौथा जो डांस है वो है कथक डांस। अब इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं कि एक लाइन है जिसका नाम है कथन करे सो कथक कहावे, यानी कि इसमें ऐसा कहना चाह रहा है कि जब भी डांस किया जाता है तो डांस में स्टोरीज बताई जाती है, यानी कि डांस करके स्टोरीज एक्सप्लेन करी जाती है। लाइन का मतलब है कथन करे सो कथक कहावे। तो ये जो लाइन है वो कौन से डांस से जुड़ी हुई है? तो ये लाइन कथक डांस से जुड़ी हुई है, कथकली से नहीं जुड़ी हुई, कथक डांस से जुड़ी हुई है। कथक के अंदर लॉर्ड कृष्णा के कुछ कुछ लाइफ इवेंट्स भी बताए जाते हैं और इसके अंदर जो वैष्णव कम्युनिटी की श्रृंगार भक्ति की वजह से कथक डांस फेमस हुआ था। उसके अलावा अगर मैं बात करूं तो ये डांस के अंदर एक पैर पे पूरा 360 घूमना होता है और वुमन जो है इसके अंदर वुमन का अटायर बहुत इंपॉर्टेंट है, वुमन का कॉस्ट्यूम बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वुमन इसमें थोड़े से पतले पतले से ट्राउज़र पहनते हैं, नैरो ट्राउज़र, जिसके ऊपर फ्रॉक पहना होता है। और ये डांस कौन-कौन करते हैं, यानी कि कथक डांस कौन-कौन करते हैं, तो पंडित श्री बिरजू महाराज, सितारा देवी और कुमुदिनी लाखिया ये डांस करते थे।
अब हम बात करें जो आखिरी डांस है वो है मणिपुरी डांस। अब नाम से पता लग रहा है मणिपुरी डांस कौन करता होगा, तो मणिपुर के लोग करते होंगे। कब करते होंगे? तो ओकेशन पे, कोई भी फेस्टिवल है, ओकेशन है, तो तब मणिपुरी डांस किया जाता था। और ये डांस किस पे बेस्ड है? जैसे आगे वाला डांस श्री कृष्णा के लाइफ इवेंट पे बेस्ड था, तो ये डांस श्री कृष्णा के रासलीला और बाल लीला पे बेस्ड है। अब ये जो डांस है वो दो प्रकार का है, एक है लस्य और एक है तांडव, एक है लस्य और एक है तांडव। अब इसके अंदर भी कॉस्ट्यूम बहुत इंपॉर्टेंट है, अटायर बहुत इंपॉर्टेंट है। The pleated green coloured petticoat is known as cumin, यानी कि जो पेटीकोट पहना जाता है वो ग्रीन कलर का होता है और उसको एक स्पेशल नाम दिया जाता है जो कि है cumin. And at the same time silk blouse and belt are put around on the waist, यानी कि सिल्क का ब्लाउज पहना जाता है और बेल्ट भी पहना जाता है कहाँ पे, तो वेस्ट के अराउंड। अब कौन-कौन से लोग हैं जिन्होंने पूरे वर्ल्ड में ये डांस के लिए फेमस हुए हैं, तो गुरु अमोबी सिंह, एटम्बो सिंह, गुरु बिपिन सिन्हा, नैना ज़वेरी और निर्मल मेहता ने बहुत फेमस हुए थे मणिपुरी डांस को करने के लिए। तो अभी हमने डांसेस पढ़ लिए, अब हम पढ़ेंगे ड्रामेटिक आर्ट। ड्रामेटिक आर्ट यानी कि ड्रामा। तो ड्रामा के अंदर लोगों को हंसाया भी जाता है, यानी कि एंटरटेन भी किया जाता है, और संस्कार यानी कि संस्कार भी दिखाए जाते हैं। ये इंडिया ड्रामा का बहुत ही यूनिक सा फीचर है। अपार्ट फ्रॉम, उसके अलावा कुछ एंकर, जैसे एंकर होते हैं जो पूरे कंटेंट को, अ, मतलब जो होस्ट करते जो होस्ट करते हैं उसको एंकर कहते हैं। उसके अलावा कुछ क्लाउन्स जो जोकर होते हैं वो भी रखे जाते हैं ताकि वो ऑडियंस को हंसा सके। अब भरत मुनि ने एक किताब लिखी थी जिसका नाम था नाट्यशास्त्र। वो जो है वो किससे जुड़ी हुई है, तो वो ड्रामेटिक आर्ट से जुड़ी हुई है। जैसे नाट्यशास्त्र आगे भी आई थी। अब ड्रामेटिक आर्ट, इसमें अंदर एक कहा जाता है ट्रायो। ट्रायो में तीन चीज़ें हैं, एक ड्रामेटिक आर्ट, दूसरा ड्रामा को लिखना, और तीसरा ड्रामा को परफॉर्म करना, ऑडियो यानी कि सुन पाए ऐसे और विजुअल यानी कि दिख पाए ऐसे। तो ये तीन चीज़ें, ड्रामेटिक आर्ट, ड्रामा को लिखना, ड्रामा को परफॉर्म करने से ट्रायो कहते हैं। ये लोगों को एंटरटेन करती है भले ही वो कोई भी एज के हो। ड्रामेटिक आर्ट जो है एक अमालगमेशन है। अमालगमेशन का मतलब क्या, मिक्सचर। सारे ही आर्ट जितने भी हमने पढ़े, जो भी जैसे कि ड्रामा है उसके अंदर हंसाया भी जाता है, उसके अंदर डांस भी किया जाता है, गाया भी जाता है, सबका मिक्सचर है ये। और इसको देखते हुए भरत मुनि एक चीज़ कहते हैं कि there is no book, there is no sculpture, there is no knowledge, there is no deed which is lacking. Lacking का मतलब कम है ड्रामेटिक आर्ट में, मतलब ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो ड्रामेटिक आर्ट में ना हो, मतलब सारी ही चीज़ें ड्रामेटिक आर्ट में है। ये कौन कहता है स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट, भरत मुनि कहते हैं। भरत मुनि ने कौन सी किताब लिखी, नाट्यशास्त्र। और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये 2023 में भी आया था कि भरत मुनि का पहला ड्रामा कौन सा था, तो वो था देवासुर संग्राम।
In Sanskrit literature we have various अब संस्कृत भाषा में हमारे पास बहुत फ़ेमस ड्रामेटिस्ट भी है। अब बहुत इंपॉर्टेंट कि पोएट ऑफ़ पोएट किसे कहा जाता है? तो पोएट ऑफ़ पोएट भास को कहा जाता है। He has बिक्वेटेड अस अब उन्होंने अलग अलग ड्रामास लिखे थे, जैसे कि कर्णाभार, उरुभंगा, दूतवाक्याम, जो कि बेस्ड है महाभारत पे। अब उसके अलावा एक और भी है हमारे पास फ़ेमस जो कि एक कालिदास। कालिदास ने भी बहुत सारे ड्रामास लिखे, जैसे कि अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम, मालविकाग्निमित्र और एक और भी लिखा है जो कि है मेघदूत। इसके अलावा और भी बहुत फ़ेमस ड्रामेटिस्ट है जो कि संस्कृत भाषा से जुड़े हुए थे। अब हमें पढ़ना है ऐसे ड्रामेटिस्ट जो कि गुजराती भाषा से जुड़े हुए हैं। तो वो बहुत ही फ़ेमस ड्रामेटिस्ट है, उनका नाम है जयशंकर सुंदरी। जयशंकर सुंदरी जो है वो ड्रामेटिस्ट थे जो कि गुजराती लैंग्वेज से जुड़े हुए थे। उनके अलावा और भी बहुत सारे ड्रामेटिस्ट थे, जैसे कि अमृत नायक, बापूलाल नायक, दीना पाठक, जसवंत ठाकर, उपेंद्र त्रिवेदी, प्रवीण जोशी, दीपक घीवाला, ये सब भी गुजराती ड्रामा से जुड़े हुए थे। अब जो इम्पोर्टेंट चीज़ आती है, जो दो मार्क में पूछी जा सकती है, वो है भवाई। तो मेरे साथ साथ आपको भी बोलना है ए पॉइंट वाइज इसको भी लर्न करेंगे। सबसे पहला पॉइंट, जिसने भी भवाई की स्क्रिप्ट, जो स्क्रिप्ट लिखी जाती है, कोई भी मूवी जैसे लिखनी होती है, नाटक लिखना होता है, तो स्क्रिप्ट होती है। तो वो स्क्रिप्ट लिखते टाइम जो स्क्रिप्ट राइटर है वो ऐसा कहता है कि भवाई एक इमोशन ओरिएंटेड ड्रामा है, यानी कि जिसमें हँसी हंसना भी होता है, रोना भी होता है, इमोशन वाला ड्रामा है। पहला पॉइंट क्या बोलना है कि भवाई एक इमोशन ओरिएंटेड ड्रामा है। अब दूसरा पॉइंट, ये जो ड्रामा है ये 700 साल पुराना है, जिसको असाई ठाकर ने लिखा था। अब तीसरा पॉइंट, ये जो आर्ट है मतलब इसके अंदर लोगों को एजुकेशन भी दिया जाता था, यानी कि एजुकेट भी किया जाता था और साथ में हंसाया भी जाता था, एंटरटेन भी किया जाता एट अ इकोनॉमिकल रेट, यानी कि सस्ते दाम पे। और ये कब ज़्यादा चला था तो सोलंकी एरा के अंदर ज़्यादा चला था। तो अभी तक हमने तीन पॉइंट बोले कि स्क्रिप्ट राइटर ने बताया कि भवाई बहुत ही इमोशन ओरिएंटेड ड्रामा है, ये 700 साल पुराना है जिसको असाई ठाकर ने लिखा था, इसमें लोगों को एजुकेट भी किया जाता है, साथ में हंसाया भी जाता है, वो भी कम पैसों पे। कब फेमस हुआ था? सोलंकी के टाइम पे। It was chiefly perform without curtains, यानी कि इसके अंदर पर्दे नहीं होते, विथ लाइट ह्यूमर, यानी कि थोड़ा बहुत हंसाया भी जाता है, ह्यूमर का मतलब फनी, जो हंसना हंसाना होता है, and with music played on the trumpet, यानी कि इसमें जो गाना है वो ट्रम्पेट जो इंस्ट्रूमेंट होता है उस पर गाया जाता है, बजाया जाता है। अब इसमें मेन जो इसकी थीम है, भवाई की जो मेन थीम है वो है सोशल वाइसेस, यानी कि वो टाइम पे जो भी बुरी बुरी चीज़ें हो रही थी उसको अपोज करना, उसको प्रोटेस्ट करना, यही भवाई की मेन थीम्स थी। अब इसमें कुछ कैरेक्टर हुआ करते थे जैसे कि रंगला रंगली, वो लोग अच्छी चीज़ों को प्रमोट करते थे, जैसे कि लड़कियों को पढ़ाना चाहिए, लड़कियों को बचाना चाहिए, और जो भी भवाई के कैरेक्टर है वो लोग अपनी गॉडेसेस को प्रे करते थे। कैसे प्रे करते थे? तो जो हिम्स जो होते थे, रिचार्ज जो होते थे, उसको रिसाइट करके। तो क्या क्या पढ़ा हमने?
भवाई के अंदर सबसे पहले भवाई के जो स्क्रिप्ट राइटर थे बताते हैं बहुत ही इमोशन ओरिएंटेड ड्रामा है। ये ड्रामा 700 साल पुराना है जिसको असाइड ठाकर ने लिखा था। इसके अंदर लोगों को एजुकेट भी किया जाता है और एंटरटेन भी किया जाता है बहुत ही सस्ते दाम पे। कब फेमस हुआ? सोलंकी एरा में। इसके अंदर पर्दे नहीं होते, थोड़ा बहुत हंसाया भी जाता है। और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कौन सा होता है? ट्रम्पेट। भवाई के अंदर सोशल वाइसेस यानी कि जो बुरी बुरी चीज़ें होती है उसका अपोज किया जाता है। कुछ कैरेक्टर जैसे कि रंगला रंगली, वो लोग लड़कियों को पढ़ाना चाहिए, लड़कियों को बचाना चाहिए, ऐसा ऐसी चीज़ों को प्रमोट करते थे। और इसमें जो कैरेक्टर हुआ करता था वो गॉडेस को वर्शिप करते थे अपनी हिम्स यानी कि ऋचास को रिसाइट करके।